Hello everyone, welcome to GATE HUB. In this video we will discuss about Shallow Foundation. ठीक है, इसका जो प्रीवियस वीडियो था उसमें हमने टाइप्स ऑफ फाउंडेशन के ऊपर बात किए थे। ठीक है, तो इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे Shallow Foundation, है ना, जो हमारा एक काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा Foundation Engineering में। ओके, तो देखिए हम Shallow Foundation किस टाइप के फाउंडेशन को बोलेंगे। अगर ये मेरा क्या है, एक फाउंडेशन है, ठीक है, और ये जो यहाँ पे जो मेरा डायमेंशन है वो मेरा विड्थ ऑफ द फुटिंग है। ओके, और यहाँ पे जो मेरा इस बैकफिल से लेके इस ग्राउंड लेवल से लेके इसके बेस तक का जो डिस्टेंस होगा उसको हम बोलते हैं डेप्थ ऑफ फुटिंग, है ना। तो डेप्थ ऑफ फुटिंग और विड्थ ऑफ द फुटिंग का रेशियो अगर लेस देन इक्वल टू वन होगा तो this type of foundation is known as shallow foundation, है ना। कि अगर मेरा डेप्थ ऑफ द फुटिंग का रेशियो और विड्थ ऑफ द फुटिंग का ratio less than equal to one हो जाएगा तो इसको हम बोलेंगे Shallow Foundation. ओके, तो देखिए foundation should be safe in shear criteria as well as settlement criteria, ठीक है ना। कि यहाँ पे जो मेरा कोई भी फाउंडेशन होगा, ठीक है, और खास तौर से Shallow Foundation, उसमें हमारा जो भी डिजाइन करेंगे फाउंडेशन का वो हमारा सेफ होना चाहिए शियर क्राइटेरिया का और सेटलमेंट क्राइटेरिया का। Shear criteria in the sense कि जब हम किसी फाउंडेशन में अगर हम लोड अप्लाई करेंगे, ठीक है, लोड अप्लाई करने से क्या होता है कि सॉइल मेरा फेल करता है शियर में, ठीक है, तो मेरा शियर में फेल नहीं होना चाहिए, नंबर वन। नंबर टू, इसमें हमारा जो फाउंडेशन होगा उसमें एक्सेसिव सेटलमेंट जो है वो भी ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है, हमारा वो भी सेटलमेंट परमिसिबल लिमिट के अकॉर्डिंग में होना चाहिए, है ना। अगर मेरा ज्यादा सेटलमेंट हो जा रहा है तो भी हम बोलेंगे कि हमारा जो भी फाउंडेशन है वो क्या है, फेल कर गया है। ओके, तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, फाउंडेशन को डिजाइन करते हैं, ठीक है। हमें दोनों बातों को ध्यान रखना होता है, शियर क्राइटेरिया और सेटलमेंट क्राइटेरिया। ओके, तो देखिए यहाँ पे अगर मेरा safe load against shear criteria, अगर हमको जो सेफ लोड अगर अप्लाई करना है किसी भी फाउंडेशन में, ठीक है ना, किसके शियर क्राइटेरिया के हिसाब से, तो उसका फॉर्मूला हो जाएगा safe bearing capacity into area of the footing, यानी जो भी मेरा सेफ बियरिंग जो फुटिंग होगा, ठीक है, लोड को कैरी करने में जितना उसका कैपेसिटी होगा उसको अगर हम एरिया ऑफ द फुटिंग से मल्टीप्लाई कर देते हैं, then we will get safe load against shear criteria. Okay, next है मेरा safe load against settlement criteria, ठीक है, कि अब मेरा सेटलमेंट के लिए हम कितना लोड को रखेंगे, ठीक है, सेफ लोड होना चाहिए, that should be safe bearing pressure into area of footing, है ना, कि जो मेरा सेफ बियरिंग प्रेशर होगा फुटिंग के बेस पे और हम उसका एरिया ऑफ द फुटिंग को मल्टीप्लाई कर देंगे तो इससे हमारा सेफ लोड मिल जाएगा। किस केस के लिए, सेटलमेंट क्राइटेरिया के लिए। ओके, तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा कि हमारा safe load against shear criteria कैसे फाइंड आउट करेंगे और safe load against settlement criteria कैसे फाइंड आउट करेंगे। ओके, तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं।
Important definition for shear criteria, ठीक है। तो हमारा जो शियर क्राइटेरिया के लिए हमारे पास यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस दिए गए हैं, ठीक है। उन डेफिनेशंस को हम देखेंगे ताकि ये जो डेफिनेशंस अभी मैं बताऊंगा इस वीडियो में, इसका यूज हमको आगे फाउंडेशन का जो डिजाइन करेंगे, ठीक है, या फिर हम safe ultimate load bearing capacity निकालेंगे तो हमें वो सब का जरूरत पड़ेगा यहाँ पे। ओके, तो देखिए सबसे पहला यहाँ पे आता है ग्रोस प्रेशर, ठीक है। जैसा कि यहाँ नाम से आपको पता चल रहा है ग्रोस प्रेशर। ग्रोस प्रेशर वैसा प्रेशर जिसमें मतलब टोटल प्रेशर मेरा काउंट हो जाता है, ठीक है। यानी टोटल हमारा किसी भी फाउंडेशन में जितना प्रेशर लग रहा है उसको हम बोल देते हैं ग्रोस प्रेशर। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरा एक फुटिंग है, ठीक है। इस फुटिंग में अगर मेरा ऊपर से कितना लोड लग रहा है, Q amount of load is acting in this foundation, okay. ये मेरा डेप्थ ऑफ फाउंडेशन, फाउंडेशन हो गया, ये मेरा विड्थ ऑफ द फाउंडेशन हो गया। और ये जो फाउंडेशन है Shallow Foundation, ये जो पोर्शन है मेरा, ठीक है, यहाँ पे ये जो पोर्शन दिख रहा है ये पोर्शन क्या है मेरा, ये है आपका सॉइल है, ठीक है। यहाँ पे जो पोर्शन है ये सॉइल है। तो इस यहाँ पे इस बेस ऑफ द फुटिंग है ना, जो भी मेरा लोड लगेगा ड्यू टू इस सॉइल के कारण और इस लोड के कारण जितना लगेगा इसमें प्रेशर, टोटल प्रेशर है ना, क्यू के कारण और हमारा यहाँ पे जो सॉइल है उसके कारण, यानी इफेक्टिव प्रेशर लगेगा गामा डीएफ है ना, इस बेस ऑफ द फुटिंग पे। इन दोनों के समेशन को ही हम बोल देते हैं क्या, ग्रॉस प्रेशर, क्यू जी जिससे हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, है ना। तो चलिए इसका डेफिनेशन देखते हैं। देखिए, it is the total pressure at the base of foundation due to self weight of soil and applied load on the footing. जैसा मैंने आपको बोला कि जो सेल्फ लोड है, है ना, इस फुटिंग का, और यहाँ पे जो सॉइल होगा और यहाँ पे जो क्यू अमाउंट का जो लोड है, ठीक है, इन दोनों का जो सम होगा इस बेस पे जितना लगेगा लोड, उसको हम बोल देते हैं ग्रोस प्रेशर। ओके, नेक्स्ट है the gross pressure may be greater, equal और smaller than the bearing capacity. अगर हम किसी भी फाउंडेशन को डिजाइन कर रहे हैं तो उस फाउंडेशन का कुछ मेरा बियरिंग कैपेसिटी होगा कि एक पर्टिकुलर लोड तक ही क्या करेगा ये मेरा फाउंडेशन लोड को कैरी कर पाएगा, अदरवाइज क्या करेगा, फेल कर जाएगा लोड को, है ना। तो हमारा इसमें जो है मेरा ग्रोस प्रेशर, यहाँ पे जो हम किसी भी फुटिंग में जो टोटल लोड हम अप्लाई करेंगे वो लोड मेरा जो उस, उस फाउंडेशन के बियरिंग कैपेसिटी के से ज्यादा भी हो सकता है, इक्वल टू भी हो सकता है और स्मॉलर भी हो सकता है ना, बियरिंग कैपेसिटी से ये मेरा gross load, gross pressure. Okay, अब देखिए next, for design gross pressure should be less than safe bearing capacity, ठीक है, यानी जो मेरा बियरिंग कैपेसिटी होता है किसी भी फुटिंग का, ठीक है, उससे मेरा जो लोड है वो ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो हम ये मान के चलते हैं डिजाइन पर्पस के लिए कि जो हमारा जो टोटल लोड लगेगा ना, ग्रॉस प्रेशर जो लगेगा वो क्या रहेगा मेरा, सेफ बियरिंग कैपेसिटी से कम हमेशा होना चाहिए। ओके, नंबर वन। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरा गामा जो है यहाँ पे, ठीक है, ड्राई यूनिट वेट यानी यूनिट वेट है मेरा ये सॉइल का, और यहाँ पे जो यूनिट वेट है इस फाउंडेशन का यानी कंक्रीट का।
मान के चल रहे हैं, ठीक है। गामा सी है मेरा कंक्रीट का यूनिट वेट। तो हमारा यहाँ हेयर डिफरेंस बिटवीन है ना unit weight of concrete and unit weight of soil is ignored, है ना, कि अगर हमारा जो दोनों का जो यूनिट वेट होगा, ठीक है, सॉइल का और कंक्रीट का, दोनों का डिफरेंस को हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे नेग्लेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, जब हम उसमें ग्रॉस प्रेशर की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। ओके, तो next move to some other terminology, other definitions. तो मेरा नेक्स्ट यहाँ पे जो डेफिनेशन है वो है मेरा नेट प्रेशर, ठीक है। तो नेट प्रेशर देखिए होता क्या है, मैं आपको डेफिनेशन बताता हूँ। It is that part of pressure at the base of footing which is in excess to the initial pressure. अगर मेरा कोई फुटिंग है स्टार्टिंग में, ठीक है, अगर उस फुटिंग में अगर हम लोड नहीं लगा रहे हैं तो भी मेरा उस पर कुछ मेरा बेस ऑफ द फुटिंग कुछ हमारा ग्रॉस प्रेशर उसमें एक्ट करेगा, यानी हमारा सॉइल के कारण होगा, सेल्फ वेट ऑफ फुटिंग दोनों के कारण बेस में मेरा कुछ एक प्रेशर क्या होगा ऑब्जर्व करेगा मेरा फुटिंग। अगर उसमें हम क्या कर दे रहे हैं, किसी प्रकार का ऊपर से हम फिर से स्ट्रक्चर खड़ा कर दे रहे हैं, तो वहां पे जो मेरा लोड होगा, ठीक है, बेस ऑफ द फुटिंग वो चेंज कर जाएगा, यानी उसमें जितना चेंजेज आएगा, है ना, इंक्रीमेंट आएगा, उसी को हम बोल देते हैं नेट प्रेशर। तो नेट प्रेशर बराबर मेरा होता है net pressure equal to present pressure minus past pressure. Present pressure यानी हम लोड लगाने के बाद मेरा कितना उस पर प्रेशर लग रहा है बेस ऑफ द फुटिंग, और जब हम लोड नहीं लगाए थे, जब स्ट्रक्चर हम नहीं बनाए थे, तब उससे पहले मेरा कितना इसमें पास्ट प्रेशर लग रहा था, है ना। तो इसको हम निकालते हैं Q N equal to Q G minus gamma D F, है ना। यहाँ पे मेरा गामा हो गया यूनिट वेट ऑफ सॉइल, और ये हो गया डेप्थ ऑफ द फुटिंग, है ना, और यहाँ पे क्यू जी होगा, यानी टोटल प्रेशर कितना लग रहा था, अगर उसमें से हम क्या करेंगे गामा डी एफ से सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमको मिल जाएगा नेट प्रेशर यानी क्यू एन। ओके, देखिए क्यू एन हम ऐसे भी निकाल सकते हैं, क्यू एन इक्वल टू हो जाता है टोटल मेरा कितना लोड लग रहा है divided by area of the footing. Okay, अगर if water table present then, अगर मेरा फुटिंग में अगर वाटर प्रेजेंट है, वाटर टेबल प्रेजेंट हो जाता है on the base of footing, तो मेरा वहां पे जो सॉइल का जो कंडीशन है ना वो चेंज कर जाएगा, वहां पे गामा ना होके बल्कि क्या हो जाएगा सबमर्ज्ड यूनिट वेट, यानी गामा डैश हो जाएगा, ठीक है। जब वाटर टेबल रहेगा तो हम इस गामा को रिप्लेस कर देंगे गामा डैश से। ओके, नेक्स्ट हमारा इसमें जो डेफिनेशन है वो है अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी यानी Q U. Ultimate bearing capacity होता है it is maximum pressure at the base of footing applied without shear failure. अगर हम क्या कर रहे हैं, कोई मेरा फुटिंग है, ठीक है, उस फुटिंग में क्या कर रहे हैं हम लोड बढ़ाते जा रहे हैं, लोड बढ़ाते जा रहे हैं, लोड बढ़ाते जा रहे हैं, तो एक मेरा मैक्सिमम लोड होगा, ठीक है, उस मैक्सिमम लोड से ज्यादा हम लोड नहीं बढ़ा सकते हैं, ठीक है। यानी अगर मैं उस लोड से, उस मैक्सिमम लोड से अगर मैं ज्यादा लोड को कर दूंगा तो मेरा जो फाउंडेशन है वो क्या करेगा, वो फेल कर जाएगा, ठीक है।
तो उसी को हम बोलते हैं अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी, यानी ये अल्टीमेट होगा, ठीक है, अल्टीमेट लोड, हम उससे मैक्सिमम लोड अप्लाई नहीं कर सकते, जैसा कि यहाँ डेफिनेशन में दिया गया है, ठीक है। It is maximum pressure at the base of footing without applied without shear failure. Shear failure से पहले तक हम जितना लोड को अप्लाई कर पाएंगे that is known as ultimate bearing capacity represented by Q U. Okay, next हमारा यहाँ पे जो डेफिनेशन है वो है <clears throat> net ultimate bearing capacity. Okay, it is the maximum net pressure at base of footing applied without shear failure, है ना, कि किसी भी फुटिंग में हम नेट कितना प्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, है ना, उसी को हम बोलते हैं net ultimate bearing capacity without shear failure. यानी शियर फेलियर से पहले नेट प्रेशर, पहले हम निकाल रहे थे वो क्या था, अल्टीमेट प्रेशर, है ना, अब ये था मेरा नेट अल्टीमेट है, तो उसका हम कैसे वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, तो Q N U equal to Q U minus gamma D F, है ना। क्यू यू क्या है मेरा, अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी है, ठीक है, उसमें हम क्या करेंगे, गामा डी एफ से सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमको मिल जाएगा net ultimate bearing capacity. If water table is present then gamma is replaced by gamma dash, यानी सबमर्ज यूनिट वेट हो जाएगा, ठीक है, अगर वाटर टेबल प्रेजेंट होगा तो। तो हर केस में आपको जहां गामा है वहां आपको गामा डैश से ये करना पड़ेगा, रिप्लेस करना पड़ेगा अगर वाटर टेबल प्रेजेंट होता है तो। ओके, <clears throat> नेक्स्ट टाइप का यहाँ पे जो मेरा प्रेशर है वो है net safe bearing capacity Q N S, है ना, जिसको हम क्यू एन एस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, है ना। ये क्या होता है, it is the net pressure that can be applied safely at footing without failure, कि हम फुटिंग में क्या करेंगे, सेफली कितना लोड को अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है, उस प्रेशर को हम बोलते हैं net safe bearing capacity, Q N S से जिसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो Q N S equal to होता है Q N U divided by F, है ना। तो यहाँ पे एफ क्या है मेरा, फैक्टर ऑफ सेफ्टी। तो देखिए क्यू एन यू का वैल्यू हम यहाँ से निकाल चुके हैं, उसका वैल्यू होता है Q U minus gamma D F. तो इसके जगह पे हम क्या लिख देंगे, Q U minus gamma D F, है ना। और यहाँ पे एफ है मेरा फैक्टर ऑफ सेफ्टी, जिसका वैल्यू हमको जनरली लेते हैं कितना है, टू पॉइंट फाइव टू थ्री, है ना। वैसे ही अगर मेरा वाटर टेबल प्रेजेंट होगा then gamma is replaced by gamma dash. Okay, अब हमारा जो इसमें जो नेक्स्ट हमारा जो डेफिनेशन है वो है safe bearing capacity, Q S या फिर क्यू सेफ से जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो देखिए इसको कैसे निकालते हैं, it is that gross pressure at the base of foundation which can be applied safely without risk of shear failure, है ना, कि हमारा शियर फेलियर नहीं होगा और हम उसमें कितना हम सेफ बियरिंग लोड हम अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, ग्रॉस प्रेशर यानी टोटल प्रेशर हम अप्लाई कर सकते हैं। तो उसको हम ऐसे निकालते हैं, Q safe equal to Q N S plus gamma D F, है ना। क्यू एन एस क्या था मेरा, है ना, नेट सेफ, तो नेट अल्टीमेट सेफ था तो उसको हम क्या लिख सकते हैं, Q N U divided by F plus gamma D F, है ना। क्यू एन यू का वैल्यू होता है Q U minus gamma D F upon F plus gamma D F, है ना। यहाँ एफ है फैक्टर ऑफ सेफ्टी, जिसकी वैल्यू हम 2.5 से लेके 3 तक हम यूज करते हैं, ठीक है। ये हो गया मेरा ये सेफ बियरिंग कैपेसिटी। अब देखते हैं नेक्स्ट हम सेटलमेंट क्राइटेरिया, ठीक है। ये तो हम देख लिए कि शियर क्राइटेरिया के लिए हमारा जो भी लोड का लोडिंग कंडीशन वो क्या हो रहा था और बियरिंग रेशियोज क्या आएंगे, ठीक है। देखिए सेटलमेंट क्राइटेरिया में क्या होता है, a footing should be design such that maximum settlement is restricted below permissible value permitted by bureau of standard, ठीक है। तो किसी भी मेरा फाउंडेशन को डिजाइन करने में हम क्या करेंगे, मैक्सिमम सेटलमेंट को क्या करेंगे, हम रेस्ट्रिक्ट करने की कोशिश करेंगे, जो हम किसके अकॉर्डिंग में चलेंगे, ठीक है, बी आई एस के, है ना, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। अब देखिए it is already the safe settlement, hence further factor of safety is not required. जब हम सेटलमेंट क्राइटेरिया के लिए हम किसी भी फाउंडेशन को डिजाइन करते हैं तो हम क्या करते हैं कि यहाँ पे जो सेटलमेंट है उसको रेस्ट्रिक्ट कर देते हैं, जिसके कारण हमको फिर से फैक्टर ऑफ सेफ्टी का अप्लाई नहीं करना पड़ता है, ठीक है। यानी हम जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी का अप्लाई कर रहे थे वो किस में करेंगे, केवल हम शियर में करेंगे, क्योंकि हम यहाँ अगर सेटलमेंट कंडीशन को रेस्ट्रिक्ट कर दे रहे हैं तो यहाँ पे हमको फैक्टर ऑफ सेफ्टी नहीं देना होगा। अगर हम यहाँ फैक्टर ऑफ सेफ्टी देंगे तो मेरा जो स्ट्रक्चर होगा, जो फाउंडेशन होगा, वो काफी ज्यादा अनइकोनॉमिकल हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि जितना हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी यानी जितना मार्जिन हम सेफ में जाएंगे उतना हमको ज्यादा मटेरियल लगेगा, ज्यादा कॉस्ट लगेगा, तो भी मेरा स्ट्रक्चर क्या होगा, काफी ज्यादा कॉस्टली हो जाएगा। So this is all about the basic concepts of shallow foundation. Okay, so be continue with this channel. I will upload all the lectures of foundation engineering. या वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें, ठीक है। अगर आपका कोई सजेशन है तो प्लीज कमेंट बॉक्स पे आप अपना वैल्यूएबल फीडबैक दे सकते हैं। Thank you.